जापान की ऑटो मेकर कंपनी सुजुकी ने अपनी नई hybrid multipurpose vehicle Suzuki Solio Bandit को लॉन्च कर दिया है। बॉक्स जैसे लुक वाली ये कार दिखने में बिल्कुल ही अलग लगती है। इसका लुक काफ़ी कैची बनाया गया है, जिससे आपकी निगाहें इस पर टिक जाएँगी। यह मल्टीपर्पज व्हीकल डिज़ाइन और स्टाइल के मामले में खास है। इसमें मोटे क्रोम बॉर्डर के साथ फ्रंट ग्रिल और स्लीक एलईडी हेडलैम्प्स और डीआरएल बेहद अट्रैक्टिव हैं। इसके साथ ही इसमें राउंड फॉग लैंप्स और ट्रेंडी एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। आइए इस कार के बारे में पूरी जानकारी आपको बताते हैं। कार की पूरी जानकारी बताने से पहले हम चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel Real Auto News को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द आपको हमारी वीडियो की जानकारी मिल जाए। सुजुकी ने सोलियो बैंडिट को मोनोटोन और डुअल टोन कलर ऑप्शन में लॉन्च किया है। इस कार का इंटीरियर भी डुअल टोन में है। कंपनी ने इस कार के फ्रंट पैसेंजर सीट और रियर पैसेंजर सीट में कंफर्ट का खास ख्याल रखा है। इस कार को पूरी तरह से ऑटोमेटिक किया गया है। इसमें 9 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम लगा है। सुजुकी सोलियो बैंडिट में keyless entry, power steering, sliding door, driver passenger seat heater के साथ ही छह स्पीकर भी लगे हैं। इसमें आगे की साइड के दोनों सीट एडजस्टेबल हैं। सुजुकी सोलियो बैंडिट में एक दशमलव दो लीटर का गैसोलीन इंजन लगा है। यह 6000 आरपीएम पर इक्यानवे पीएस की मैक्सिमम पावर और 6000 आरपीएम पर 118 एनएम का टार्क जनरेट करता है। वहीं इसका डीसी सिंक्रोनस मोटर 3.2 पीएस की पावर और 50 एनएम टार्क जनरेट करता है। सुजुकी ने इस कार में तीन राइडिंग मोड दिए हैं, जो अर्बन, सब अर्बन और हाईवे हैं। इसके दोनों वेरिएंट की माइलेज 15.3 kmpl से 21.1 किलोमीटर प्रति घंटे तक की है। इस कार की कीमत के बारे में बात करें तो इसकी कीमत चार दशमलव अड़सठ से सात लाख रुपए की शुरुआती कीमत के साथ लॉन्च कर सकती है। बात करें इसके लॉन्चिंग डेट की तो इसको 2022 में लॉन्च किया जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है हमारी जानकारी आपको पसंद आई होगी। जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।